प्रफिजिक्स क्लास 12 NCEERT question number 2 और यह question में related है कुलंब स्लोव से ठीक है फर्स्ट क्वेस्टन में मैंने कुलंब स्लोव को डिसकस किया था मैंने बताया था कि टॉर्शनल बैलेंस का यूज करके कुलंब इस नतीरे पहुचे थे है कि यह फूर्थ प्रोपरोशनल होता है क्यों प्रोटू के और यह इनवर्सली प्रोपी तरहा तैस क्वायर ऑफ दिस्टंस के करेंगे लिαι और संधे है स्मिन प्रफ्रश असरं नोगने इसका सबसे पहले क्या करेंगे हम the electrostatic force on a small sphere of charge 0.4 microcoulomb due to another small charge of minus 0.8 microcoulomb in here is 0.2 newton तो force जो है उन्दोनों के बीच उसका में चूड है 0.2 newton और अगर पहले को Q1 charge माना जाए तो उस पर charge है 0.4 microcoulomb यानि की 0.4 into 10 to power minus 6 Coulomb यानि की 4 into 10 to power minus 7 Coulomb हर एक को हम SI unit में पर चेंज कर लेंगे exactly और उसके बाद the electrostatic force on a small sphere of 0.4 due to another जो second charge है वो है minus 0.8 microcoulomb आप देख सकते हैं कि यह attraction का force होगा और शीतर बिल्कुल इस लिख सकते हम 8 into 10 to power minus 7 Coulomb okay what we have to find we have to find the distance between them बोला गया है कि दो पॉइंट चार्ज है Q1 Q2 और उनके बीच के separation R है अगर हमने माना यहां पर तो उनके बीच जो force पाए गया वो 0.2 newton है Q1 पर चार्ज है 4 into 10 to power minus 7 Coulomb Q2 पर चार्ज है minus 8 into 10 to power minus 7 Coulomb हमें निकालना है distance between them क्या यूज करेंगे फ्रमूला क्या यूज होगा तो यूज यूज दो क्या है फ्रम फ्रमूला और ये क्या है स्कुर्ण टाइम्स और कोंस्टेंट के ओके और जब के एयर में ये एयर में होगा दो पॉइंट चार्ज है तो के की वैलू हो जाती है 9 into 10.9 ओके चलिए एफ की वैलू हमें पता है गया मैं बताऊंगा असमें र की वाल भीतनी ये निकल एफ बा मैं अकै इसकी वनुत इन एंक टेंट नहीं पार नाइन 32 x 9 30 x 9 270 this will be 284 sorry 288 okay 288 divided by 2 14 minus 5 और यहांपे minus 4 ओके यह हो जाएगा 144 x 10 to the power minus 4 तो आर कि भल्य वह को मिलेगी चिकि यह आर स्कार कि वेल्ग है आर कि वह को मिलेगी 12 x 10 to the power minus 2 में में आएगा और स्कार्ण 12 cm ओके तो हमें क्या पता चलता है कि यह दोनों फोर्स जो यह अगर इसका डियाग्राम करें तो अगर यह क्यूबन चार्ज था यह क्यूटू चार्ज था इसका बीच का सेप्रेशन आर था अगर इन दोनों बीच जो पन्टू न्यूटन का फो कुछा में यह बोला गया था कि electrostatic force on a small sphere of इस पर जो फोर्स लग रहा है वो बोला गया इतना लगड़ा है स्वरी जो पन्टू न्यूटन तो पूछा गया कि इस पे चार्ज कितना लगड़ा है what is the force on the second sphere due to the first इस पे कितना force लगड़ा है इसके चलते हैं तो न्यूटन थार्ड लोग अगर आप जानते होंगे तो न्यूटन थार्ड लोग कोने सार्ड if a body of mass sorry if a body a exerts a force of f on b then b will also exert a force of minus f on a तो अगर ये force 0.2 newton लगड़ा है इस पे ये इस पे लगड़ा है तो ये भी 0.2 newton का opposite direction में same force लगएगा तो अब से force पुछा गया है what is the force on the second sphere due to the first so the force will be same 0.2 newton but in opposite direction okay and this force will be the attraction force ठीक है तो क्या होगा इस कहान से भी 0.2 newton in opposite direction and force का नेचर क्या होगा attract अट्रक्टिव में चर्ड होगा okay question no.2 था okay question no.2 होगा next move करते है question no.3 प्ले करते हैं करते हैं